नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta ugc net विषय हिंदी की तैयारियों के अंतर्गत हम अपनी जो पीवाईक्यू की सीरीज़ है उसको कर रहे हैं और इसमें हमने अपने बहुत सारे प्रश्न जो प्रीवियस ईयर के हैं या फिर जो अन्य एमसीक्यूज़ हैं वो कर लिए हैं। अगर आपने अभी तक वो वाली हमारी वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर एमसीक्यू के नाम से चेक कर सकते हैं, वहाँ पर हमने बहुत सारे प्रश्न कर लिए हैं। तो चलिए आज हम पढ़ेंगे NET JRF हिंदी का जो परीक्षा नवंबर 2017 में हुई है उसके बारे में हम पढ़ेंगे, उसके 20 प्रश्न। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। पहला प्रश्न देख लेते हैं, सिद्धों में प्रचलित महामुद्रा शब्द का क्या अभिप्राय है। तो ये वाला प्रश्न हमने बहुत विस्तार से कर लिया है जब हम सिद्ध साहित्य के बारे में पढ़ रहे थे, तो वहाँ पर हमने विस्तृत रूप से इसको देखा है कि महामुद्रा शब्द का अभिप्राय क्या है। तो एक बार फिर से देख लेते हैं कि इसका जो सही उत्तर क्या होगा। इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर तीन, सिद्धि प्राप्ति हेतु स्त्री संसर्ग। तो सिद्धों में जो अलग अलग जो पंचमकार थे वो आ गए थे, विकृतियां उसमें आ गई थी और उनमें से एक प्रमुख था कि जो महामुद्रा जो उन्होंने शब्द का उपयोग किया था वो क्या था, सिद्धि प्राप्ति हेतु स्त्री संसर्ग के लिए। उनका मानना यह था कि अगर ईश्वरत्व की प्राप्ति करनी है तो मांस, मदिरा, मैथुन ये चीज़ों को अपनाना ज़रूरी है। तो इसलिए इसका जो सही उत्तर होगा महामुद्रा का मतलब है स्त्री हेतु, सॉरी सिद्धि प्राप्ति हेतु स्त्री संसर्ग। अगला प्रश्न देख लेते हैं, जायसी के श्रृंगार में मानसिक पक्ष प्रधान है, शारीरिक गौण है, यह कथन किस आलोचक का है। तो देखिए मैंने पहले भी आपको ये बात कही थी कि जायसी, सूर, तुलसी और कबीर इनके बारे में कथन पूछे जाते हैं और ये बहुत प्रमुख और महत्वपूर्ण कवि हैं जो हमारे भक्तिकालीन कवि हैं, है ना। तो इसमें इनके बारे में देखिए ये बात किसने कही है, ये कही है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जो जायसी के नाम से जो आलोचना, आलोचनात्मक इनका ग्रंथ है उसमें इन्होंने ये बात कही है कि जो जायसी के श्रृंगार में क्या है, मानसिक पक्ष प्रधान है जबकि शारीरिक गौण है। क्लियर है। अगला हम प्रश्न देख लेते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं कि कबीर को राम नाम रामानंद जी से ही प्राप्त हुआ, पर आगे चलकर कबीर के राम रामानंद के राम से भिन्न हो गए, यह कथन किसका है। तो देखिए अब कबीर के बारे में पूछा गया है, पहले जायसी के बारे में पूछा गया है, ठीक है। तो अलग-अलग वर्षों में अलग-अलग जो हमारे भक्तिकालीन कवि हैं उनको पूछा जा रहा है। कबीर और जायसी को यहाँ पर पूछा गया है। देखिए अब यहाँ पर बात कही है कबीर की, तो ये बात भी किसने कही है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही कही है, जो हिंदी साहित्य का इनका इतिहास है उसमें इन्होंने ये बात कही है कि जो कबीर के राम थे वो रामानंद के राम से क्या हो गए थे, भिन्न हो गए थे। कैसे देखिए, कबीर जो मानते थे वो निराकारी राम को मानने लग गए थे, जबकि जो रामानंद थे उनके जो राम थे वो दशरथ पुत्र राम थे जिनका साकार रूप थे। क्लियर है ना। तो इस तरीके से उनके राम क्या थे, भिन्न थे। विकल्प नंबर दो इसका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, विट्ठलनाथ ने वल्लभ संप्रदाय में किस तरह की पूजा पद्धति का समावेश किया। तो देखिए विट्ठलनाथ ये कौन थे, वल्लभाचार्य के पुत्र थे और इन्होंने ही विट्ठलनाथ ने क्या किया, अष्टछाप की स्थापना पंद्रह सौ पैंसठ में की थी। तो अष्टछाप में कितने कवि हैं, आठ कवि हैं। ये भी पूछा जाता है कि कौन सा कवि अष्टछाप में है या कौन सा नहीं है, इस तरीके से प्रश्न यूजीसी में पूछा गया है। तो देखिए जो विट्ठलनाथ थे इन्होंने पुष्टि मार्ग को अपनाया है और पुष्टि मार्ग में ही इन्होंने कहा है कि जो वल्लभ संप्रदाय में किस तरह की पूजा पद्धति है? युगलोपासना। उसमें उन्होंने युगलोपासना पद्धति का समावेश किया है, है ना। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर दो। अगला प्रश्न देख लेते हैं। सचिव वैद गुरु तीनों ज्यों प्रिय बोलही भय आस, राजधर्म तन तीनी कर होही बेगही नास। यह दोहा रामचरित मानस के किस कांड में है? तो देखिए ये वाली बात जो कही है, वैसे तो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल जो रामचरितमानस का कांड है देखिए वो है उत्तरकांड, लेकिन यहाँ पर उत्तरकांड हमें विकल्प में कहीं भी नहीं देखने को मिलता है। तो ये पंक्तियां जो हैं वो किसकी हैं? वो हैं सुंदरकांड की। विकल्प नंबर तीन इसका सही होगा। इसमें देखिए क्या कहना चाह रहा है, इसका भाव क्या है। कहने का मतलब ये है कि जब सचिव वैद गुरु तीनी जियों ज्यों प्रिय बोल ही भय आस। देखिए सचिव वैद गुरु तीनों जियों प्रिय बोले ही भय आस, कहते हैं कि यदि मंत्री वैद्य और गुरु ये क्या कर रहे हैं, भय या लाभ की आशा से हितकारी बात न करके क्या कर देते हैं, चापलूसी करने लग जाते हैं, ठीक है। तो तब जो तीनों चीज़ें हैं, राज मतलब राज्य, धर्म मतलब धर्म और तन मतलब जो शरीर, इन तीनों का क्या हो जाता है, शीघ्र ही नाश हो जाता है। तो ये बात कही है किसने, रामचरितमानस में तुलसीदास जी ने। क्लियर है? और कौन सी हैं ये, सुंदरकांड में से ली गई हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल के अनुसार रामचंद्रिका क्या है? देखिए असाधारण महाकाव्य है, फुटकर कवितों का संग्रह है, छंदों का अजायब घर है या फिर अलंकार मंजूषा है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा फुटकर कवितों का संग्रह। तो डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल इसको मानते हैं फुटकर कवितों का संग्रह। विकल्प नंबर दो इसमें सही उत्तर होगा। लेकिन जो छंदों का अजायब घर किसने कहा है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताइएगा कि छंदों का अजायब घर जो रामचंद्रिका है उसको किसने कहा है और रामचंद्रिका किसकी रचना है ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। रीतिमुक्त कविता की प्रमुख प्रवृत्ति क्या है? तो देखिए इससे पहले हमने द्विवेदी युग से देखी कि प्रवृत्ति पूछी गई है, द्विवेदी युग की प्रवृत्तियां क्या हैं, या फिर छायावाद युग की प्रवृत्तियां हो सकता है पूछी जाए, या प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, मतलब जितने भी हमारे जो काल हैं अलग अलग तरीके से इनको विभाजित किया है, उनमें कौन सी चीज़ प्रमुख है उसके बारे में प्रश्न बन सकता है, तो उसको भी याद कर लेना जरूरी है। तो देखिए रीतिमुक्त कविता की जो प्रमुख प्रवृत्ति है वो है स्वानुभूति और स्वच्छंदता। तो स्वच्छंद तरीके से ही तो लिखते थे ना वो, है ना। तो स्वच्छंद धारा के कवि भी इसलिए उनको कहा जाता है रीतिमुक्त कविता धारा के कवियों को। तो इसलिए विकल्प नंबर एक इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। सीख सिखाई न मानती है बरही बस संग सिखीन के आवे, खेलत खेल नए जल में बिना काम वृथा कत जाम बितावे, छोड़ी के साथ सहेलिन को रही के कही कौन सवा दही पावे, कौन परी यह बानी अरी नित नीर भरी गगरी ढरकावे। इस सवैये में नायिका की सखी कौन सा भाव व्यक्त हुआ है? देखिए अनुराग है, क्रोध है, उपलम्भ है या फिर ईर्ष्या है। तो देखिए इसमें जो भाव छुपा है वो कौन सा है इन पंक्तियों में। सबसे पहली बात तो ये पंक्तियां हैं किसकी, ये भी हमें पता होना चाहिए। तो ये जो पंक्तियां हैं देखिए रीतिकालीन जो आचार्य कवि हुए हैं प्रताप शाही, तो उनकी जो प्रमुख रचना है देखिए व्यंग्यार्थ कौमुदी जो उन्होंने 1825 में लिखी है, वहां से ये ली गई हैं। ठीक है, तो किसकी पंक्तियां हैं ये, प्रताप शाही की।
व्यंग्यार्थ कौमुदी से, है ना। और व्यंग्यार्थ कौमुदी की रचना 1825 में, और इसमें बात जो इन्होंने कही है वो कही है विकल्प नंबर सी उपालंब। तो ये वाला भाव इसमें व्यक्त हुआ है। क्लियर है ना। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। घुसती है लाल लाल मशाल अजीब सी, अंतराल विवर के तम में लाल लाल कुहरा, कुहरे में सामने रक्तालोक स्नात पुरुष एक रहस्य साक्षात। तो उपयुक्त काव्य पंक्तियां मुक्तिबोध की किस कविता से है? एक बात तो यहाँ से हमें क्लियर हो गई कि ये किसकी पंक्तियां हैं, मुक्तिबोध की रचना कविता है। ठीक है, कविता की पंक्तियां। अब कौन सी कविता की पंक्तियां वो हम देख लेते हैं। देखिए, एक स्वप्न कथा, मुझे याद आते हैं, अंधेरे में, मुझे कदम कदम पर। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा विकल्प नंबर तीन या विकल्प नंबर सी, अंधेरे में। तो अंधेरे में कविता की ये पंक्तियां हैं और गजानन माधव मुक्तिबोध की अंधेरे में क्या है, कविता है। अंधेरे में कविता के लिए अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग नाम दिए हैं। क्या क्या नाम दिए हैं ये भी आप मुझे बता सकते हैं, और इनको पूछा भी जाता है कि अंधेरे में कविता के लिए किसने क्या कहा है। तो जो अंधेरे में कविता है देखिए ये मुक्तिबोध की कैसी कविता है, लंबी कविता है। तो कई बार लंबी कविता के बारे में पूछा जा सकता है कि मुक्तिबोध की लंबी कविता का नाम बताइए, तो वो है अंधेरे में। क्लियर है। अगला हम प्रश्न देख लेते हैं। प्रियंवद निम्नलिखित में से किस कविता से संबंधित पात्र है? तो देखिए जो प्रियंवद है ये किस कविता से संबंधित पात्र है? प्रलय की छाया, असाध्य वीणा, ब्रह्म राक्षस या फिर कामायनी। तो देखिए जो प्रियंवद था वो किस में आता है? असाध्य वीणा में। विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा। अब प्रश्न ये उठता है कि असाध्य वीणा किसकी रचना है? तो ये जो रचना है देखिए ये है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की, है ना। तो ये कहाँ पर संकलित है? देखिए जो इनका आंगन के पार द्वार कविता संग्रह है उस संग्रह में ये संकलित है ये वाली कविता इनकी। ठीक है, और ये लंबी कविता है। पहले हमने मुक्तिबोध की कविता के बारे में पढ़ा अंधेरे में, वो भी लंबी कविता है। अब जो अज्ञेय की लंबी कविता है वो है असाध्य वीणा, और असाध्य वीणा का जो प्रमुख पात्र है देखिए वो है प्रियंवद। तो इसकी जो शुरुआत भी ऐसी होती है, आ गए प्रियंवद केश कमली गुहागे, है ना। तो तो ये जो प्रियंवद, केश कमली और गुहागे हैं ये काव्य नायक के ही तीन नाम हैं, ये भी हमें याद होने चाहिए, पूछा जा सकता है इसके बारे में। ठीक है, तो ये तो हो गया प्रियंवद के बारे में। आगे अब हम देख लेते हैं मधुशाला का प्रकाशन वर्ष। तो देखिए प्रकाशन वर्ष थोड़े थोड़ा हमें याद होना भी चाहिए कि किस रचना का प्रकाशन वर्ष कब हुआ है। ठीक है, हालांकि अब जो है प्रश्न जो कम पूछे जा रहे हैं जो कालक्रम अनुसार वाले हैं, लेकिन हो सकता है एक आधा प्रश्न हर बार ऐसा पूछा जाता है कि उसका जो हमें सन याद होनी चाहिए। एक बात यह है। दूसरा इसमें ये देखिए कि मधुशाला किसकी रचना है, तो ये है जो हालावाद के प्रवर्तक हैं हरिवंश राय बच्चन जी, उनकी ये रचना है मधुशाला। और इसको इन्होंने कब लिखा था, या यूं कहें कि इसका प्रकाशन वर्ष कब है, देखिए विकल्प नंबर एक उन्नीस सौ पैंतीस में। ठीक है ना। तो ये हो गया प्रश्न नंबर ग्यारह। अगला प्रश्न देख लेते हैं। भारतेंदु ने जिस प्रकार हिंदी गद्य की भाषा का परिष्कार किया उसी प्रकार काव्य की ब्रज भाषा का भी। इस पंक्ति के लेखक कौन हैं? तो देखिए भारतेंदु के संबंध में बात कही है शुक्ल, आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं, रामकुमार वर्मा, शिवदान सिंह चौहान या रामविलास शर्मा। तो देखिए ये बात जो कही है ये कही है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। तो विकल्प नंबर एक इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। फिर आता है नेक्स्ट प्रश्न, देखिए खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य। तो इस वाले प्रश्न को तो आप सब लोग अच्छी तरीके से जानते हैं कि इसका जो प्रिय प्रवास उत्तर होगा। ठीक है, कामाध्यात्म की समस्या निम्नलिखित में से किस रचना में उठाई गई है? नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, आत्मजयी, संशय की एक रात, उर्वशी या फिर कनुप्रिया। तो जो कामाध्यात्म की समस्या उठाई गई है ये किसके द्वारा उठाई गई थी? दिनकर के द्वारा। तो दिनकर की कौन सी रचना है? देखिए उर्वशी, विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। ठीक है ना। तो उर्वशी में कौन कौन होते हैं? उर्वशी और पुरूरवा, तो ये दो हैं उसके नायक और नायिका एक तरीके से। ठीक है ना। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। क्षत्रिय उठो अब तो कुयश की कालीमा को मेट दो, निज देश के जीवन सहित तन मन धन तन मन तथा धन भेंट दो। वैश्यो सुनो व्यापार सारा मिट चुका है देश का, सब धन विदेशी हर रहे हैं, पार है क्या कलेश का। उपयुक्त काव्य पंक्तियों के रचनाकार कौन है? तो देखिए पहली बात तो ये है कि ये काव्य पंक्तियाँ किसकी हैं और दूसरा ये है कि किस रचना से ली गई हैं। तो विकल्प हैं देखिए भारतेंदु, मैथिली शरण गुप्त, प्रताप नारायण मिश्र, रामधारी सिंह दिनकर। एक बात तो क्लियर है कि ये किस पर है? राष्ट्रीयता पर क्लियर है। तो राष्ट्रीयता राष्ट्रीयता पर ज़्यादातर किसने लिखा है? मैथिली शरण गुप्त और रामधारी सिंह दिनकर ने। तो दो को हमने निकाल देना, दो को साइड में रख दिया। ठीक है, तो मैथिली शरण गुप्त की जो भारत भारतीय रचना है देखिए उससे इनको लिया गया है, उसकी ये पंक्तियां हैं भारत भारती की। और भारत भारती कब लिखा था मैथिली शरण गुप्त ने? 1912 में। क्लियर है। तो विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा? बिल्कुल सही उत्तर होगा। क्लियर है ना। आगे आता है, हमें प्रयोगवादी कहना उतना ही सार्थक है या निरर्थक है जितना हमें कवितावादी कहना, उक्त कथन किसका है? तो देखिए प्रयोगवादी कहना उतना ही सार्थक, तो ये बात किसने कही थी? ये बात कही थी जो प्रयोगवाद के प्रवर्तक थे सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। ठीक है ना, 1911 में ये जन्मे हैं। और प्रयोगवाद का प्रवर्तन इन्होंने कब किया था? 1943 में। और प्रयोगवादियों को इन्होंने क्या कहा था? राहों के अन्वेषी। क्लियर है। तो विकल्प नंबर एक इसका क्या होगा? बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। आधुनिक नारी अब अपनी पूरी गरिमा, देह संपदा और वास्तविक सम्मान के साथ आई है। औरतें अब औरतें हैं, वह झूठी सती या वैश्याएं नहीं हैं। इसलिए नई कहानी खलनायिकाओं से शून्य है। नई कविता के संबंध सॉरी नई कहानी के संबंध में उपयुक्त कथन किसका है? तो देखिए नई कहानी जो आंदोलन था, ठीक है, उसको तेज करने वालों में तीन नाम प्रमुख आते हैं, कमलेश्वर, मोहन राकेश और राजेंद्र यादव। ठीक है ना। तो निर्मल वर्मा तो इसमें नहीं होगा। अब आती है बात कि ये वाली पंक्तियां किसने कही हैं नई कहानी के संबंध में। तो ये जो पंक्तियां कही हैं देखिए विकल्प नंबर एक कमलेश्वर ने। ठीक है ना। अगला हम प्रश्न देख लेते हैं। सिख अमलदारी को उखाड़ती हुई ब्रिटिश साम्राज्यशाही का चित्रण किस उपन्यास में हुआ है? बसंती, मयादास की माड़ी, कुंतो या फिर समय सरगम।
ठीक है, तो देखिए सिख अमलदारी को उखाड़ती हुई ब्रिटिश साम्राज्यशाही, तो ब्रिटिश साम्राज्यशाही का चित्रण किस उपन्यास में किया गया है ये हमने देखना है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर दो, मयादास की माड़ी। तो ये किसकी रचना है? यह है भीष्म साहनी की, 1988 में इन्होंने इसको लिखा है। ठीक है, तो इसमें देखिए मयादास, धनपत और हुकुम राय आदि जो इसके प्रमुख पात्र हैं, और इसमें ही इन्होंने क्या किया है, जो सिख अमलदारी को उखाड़ती हुई ब्रिटिश साम्राज्यवादी जो साम्राज्यशाही का इन्होंने सजीव चित्रण किया है इसमें। क्लियर है ना, ये हो गया। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, भारतीय काव्यशास्त्र का नवनिर्माण शीर्षक निबंध के लेखक कौन हैं? देखिए भारतीय काव्यशास्त्र का निर्माण नंद दुलारे वाजपेयी, रामविलास शर्मा, हजारी प्रसाद द्विवेदी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो ये प्रमुख आलोचक हैं, इनके थोड़े बहुत, बहुत निबंधों की जानकारी हमें होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है ना, कुछ एक प्रमुख हैं कि कौन-कौन से इसमें प्रमुख हैं उनको याद जरूर कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए भारतीय काव्यशास्त्र का नवनिर्माण पूछा गया है, तो इसके जो लेखक हैं देखिए वो हैं आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी। क्लियर है, तो नंद दुलारे वाजपेयी के अन्य कौन-कौन से निबंध हैं ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। क्लियर है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं जो हमारा आज का आखिरी प्रश्न है। ये देखिए साहित्यकार की आस्था तथा अन्य निबंध ग्रंथ के रचनाकार। तो देखिए निबंधों से ही प्रश्न अगला भी पूछा गया है कि साहित्यकार की आस्था तथा अन्य निबंध ग्रंथ के रचनाकार जयशंकर प्रसाद, अज्ञेय, हजारी प्रसाद द्विवेदी या फिर महादेवी वर्मा। तो ये वाला जो प्रश्न है देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर चार। ठीक है, महादेवी वर्मा। तो महादेवी वर्मा का ही ये निबंध है। और इसके अलावा इन्होंने देखिए श्रृंखला की कड़ियाँ, क्षणदा, संकल्पिता इत्यादि जो ग्रंथ हैं वो भी इन्होंने निबंधात्मक कृतियाँ लिखी हैं। ठीक है ना, तो ये हो गए दोस्तों आज के 20 प्रश्न। अगर इन प्रश्नों में कुछ एक त्रुटि रह गई हो या कुछ एक प्रश्न को में आपको डाउट है या आप समझ नहीं पा रहे हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर वो चीज़ भी बता सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय।